उत्तर प्रदेश में ये चेहरा इन दिनों सुर्खियों पर है। कोई इसे मुसलमानों का नेता समझ रहे हैं तो कोई बीजेपी का एजेंट समझ रहे हैं। लेकिन उत्तर प्रदेश में चुनावी तारीखों के घोषणा के बाद लगातार जो है उत्तर प्रदेश में इस्तीफा का भगदड़ मचा हुआ है। चुनावी अखाड़ा में जहां बीजेपी खेमे के लोग बहुजन समाजवादी पार्टी और समाजवादी पार्टी में आ सकते हैं, तो वहीं समाजवादी पार्टी के खेमे के लोग अब बीजेपी में जा रहे हैं। इस वक्त जो है कई कांग्रेस के खेमे के लोग इस वक्त समाजवादी पार्टी बीजेपी में शामिल हो रहे हैं। यह आम बात है कि ये दल उस दल के पास जा रहे हैं तो किसी दल से दूसरे के पास आ रहे हैं, लेकिन इस वक्त एक पार्टी ऐसी है जो उत्तर प्रदेश विधानसभा को सुर्खियों पर लाके खड़ा किया है। ऑल इंडिया मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन के कोई भी नेता चाहे तो समाजवादी पार्टी में नहीं गए हैं, न कि बीजेपी में गए हैं और न ही कांग्रेस में जाने की खबरें आ रही है। इस वक्त जो है सारे लोगों की निगाहें मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन पर है। लगातार इन्हें उत्तर प्रदेश चुनाव से पहले ही बीजेपी का एजेंट वहां पर घोषित कर दिया है। लेकिन इस वक्त जो है मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन और साथ ही साथ दीगर पार्टियों में जो भगदड़ मचा है ये पूरा उत्तर प्रदेश का जनता देख रहा है। क्योंकि इस वक्त सोशल मीडिया और मीडिया में लगातार इस तरह के खबरें आए दिन देखने को मिल रहा है। अब उत्तर प्रदेश के जनता को तय करना है कि मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन अगर वहां पर कामयाब होती है तो वहां के विधायक जीतने के बाद क्या वो बीजेपी में जा सकते हैं या नहीं। आपको बताते चलें कि इधर देखने को ये मिल रहा है कि समाजवादी पार्टी के खेमे के लोग वो बीजेपी में जा सकते हैं, तो बीजेपी के लोग समाजवादी पार्टी में आ सकते हैं, या बीजेपी के लोग कांग्रेस में जा सकते हैं, कांग्रेस के लोग बीजेपी में जा आ सकते हैं। तो इसी तरह से आम लोगों के जहन साजी हो रहा है कि मजलिस के विधायक जीतने के बाद वो कहीं जा सकते हैं या नहीं। फिलहाल जो है उत्तर प्रदेश चुनावी माहौल में लगातार जो है दल बदलने का सिस्टम जारी है और ख़ास तौर पर इन दिनों कई चेहरा वहां पर सुर्खियों में आ रहा है। जिस तरह से स्वामी प्रसाद मौर्य, अनंत मिश्रा, इमरान मसूद आदि जो है लगातार ये बड़े लीडर सुर्खियों में आ रहे हैं और साथ ही साथ यूपी चुनाव की इस अखाड़े में अब जो है सभी दल जो है जोर तोड़ में लग चुके हैं। अब देखना यह है कि इस वक्त जो है मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन पूरा डटा हुआ है और लगातार जो है बीएसपी और समाजवादी पार्टी के खेमे के लोग जो है एमआईएम में शामिल होते नजर आ रहे हैं। कहीं ना कहीं अब जो है मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन को मजबूती मिल रहा है। और ख़ास तौर पर आपको हम बता दें कि इस वक्त जो है मजलिस जो है पूरा फहरिस्त तैयार कर रहा है कि किसको कहाँ से टिकट दिया जाए और साथ ही साथ कुछ लोगों का आवेदन भी आ रहा है कि वो चुनाव लड़ना चाह रहे हैं। तो इस बार जो वहाँ पर चुनाव लड़ेंगे तो हिंदू भाइयों को भी टिकट देने का फैसला लिया है और साथ ही साथ दलित और मुस्लिम सारे समुदाय के सारे जाति के लोगों को एमआईएम का टिकट देने के पूरा उम्मीद है और साथ ही साथ आवेदन आ रहा है और इस पर जो है पूरा मंथन कर रहे हैं खासतौर पर एमआईएम की टीम, चूँकि टिकटों का घोषणा है और लगातार जो है दीगर सियासी पार्टियों से अब लोग जो है एमआईएम में जुड़ते नजर आ रहे हैं। कहीं ना कहीं एमआईएम का लहर पैदा हो रहा है और ख़ास तौर पर जो है वहाँ के मुस्लिम मतदाता अभी जो पार्टी के जोड़ तोड़ की कहानी और ये खबरें लोग देख रहा है कि आखिर बीजेपी का एजेंट उत्तर प्रदेश में कौन है। फिलहाल जो है उत्तर प्रदेश की जनता 10 मार्च तो फैसला सुनाएगी, उसी में पता चलेगा कि आखिर जो वहाँ की जनता है उत्तर प्रदेश में क्या वो इस बार किसका साथ दे सकती है। फिलहाल आप देख रहे हैं the message news. इस तरह से न्यूज़ पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, अच्छा लगे तो लाइक करें, दोस्तों को शेयर करें। खुदा हाफिज़।